दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आंगनवाड़ी रिक्वायरमेंट के बारे में। तो आंगनवाड़ी में कैसे आप फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। दोस्तों, मेरा नाम अनुपम, आप देख रहे हैं YouTube channel extra tech world. तो एक लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट, और साथ ही साथ आप गूगल पे बाल विकास यूपी सर्च करेंगे तो आपको ये वेबसाइट मिल जाएगी, Bal Vikas UP dot G O V dot in, Bal Vikas sewa एवं पुष्टाहार विभाग, उत्तर प्रदेश सरकार। अब यहाँ पे आपको किस तरीके से अप्लाई करना है ऑनलाइन आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों के बारे में, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले यहाँ पे आप रिक्वायरमेंट के ऑप्शन पे जाएंगे। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं application form for Anganwadi workers, और यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस आपके सामने आ जाते हैं, application form for requirement of Anganwadi workers. Okay, इस तरीके से देख सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन पत्र प्रपत्र भरने के लिए महत्वपूर्ण अनुदेश, तो आपको ये ध्यान से पूरे पढ़ लेने हैं। आवेदन करने की प्रक्रिया पूर्णतः निःशुल्क है। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दी गई जो कि आपको पढ़नी चाहिए। अब ये सब आप पढ़ लेते हैं, नीचे देख सकते हैं helpline numbers, toll free, mail ID वगैरह ये सब कुछ दिया गया है। कोई भी आपको सवाल या सुझाव रहता है तो आप इन पे कॉल कर सकते हैं। अब इसके बाद में ये सब कुछ आपने पढ़ लिया है, देन यहाँ पे आपको यस और नो मिलता है तो आपको यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरीके से देख सकते हैं, जिला एवं परियोजना द्वारा सर्च करें कर आंगनबाड़ी रिक्तियों की खोज। तो कौन से डिस्ट्रिक्ट में, कौन से ब्लॉक में, कहाँ पे रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पे आप सर्च करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो भी डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश के जहाँ पे रिक्वायरमेंट अवेलेबल है वो इस तरीके से खुल जाते हैं। तो इसमें से कुछ भी आप जो है सर्च कर लेते हैं। तो उसके बाद में आप अपने अनुसार जो भी ब्लॉक है वो आप यहाँ पे इस तरीके से जो है आप सर्च कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको इसे बता देता हूँ। फिर आप ग्रामीण या शहरी किस कहाँ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं ग्राम पंचायत आ जाएगी। ओके, ग्राम सभा या ग्राम पंचायत आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर पद का नाम, तो यहाँ पे तीन रिक्वायरमेंट्स हैं, आंगनबाड़ी और कार्यकर्त्री, और यहाँ पे मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, और यहाँ पे देख सकते हैं आंगनबाड़ी सहायिका। तो जिसके लिए भी आप अप्लाई करना चाहते हैं करें, और नीचे सर्च करेंगे ऑप्शन पे क्लिक कर दें। ओके, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यहाँ पे रिक्वायरमेंट अवेलेबल नहीं है या फिर फॉर्म ऑलरेडी पड़ चुका होगा तो इसलिए नहीं दिखा रहा है। तो यहाँ पे दूसरे ऑप्शन पे क्लिक किया और मैं यहाँ पे देख सकता हूँ, इस तरीके से आपको दिख जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सब कुछ आपको दिखा देगा। श्रेणी देख सकते हैं कि कौन अप्लाई कर सकता है, उपश्रेणी लागू नहीं है। यहाँ पे ओबीसी का कोई भी बंदा यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। कुल रिक्त पद एक है, टोटल फॉर्म जितने पड़ेंगे उसमें से एक चूज किया जाएगा। इस अनुसार आप जो है चेक कर सकते हैं। तो मैं आपको नीचे अप्लाई ऑप्शन पे यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से फॉर्म भरना है।
ओके, आपने अपना सब कुछ डाल के डिटेल्स इस तरीके से ओपन कर लिया है। अब करने के बाद यहाँ पे पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपके सामने आ जाता है। यहाँ पे आपको अपना कॉन्टैक्ट डिटेल डाल देना है। नीचे आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है वो आपको भर देनी है। कैप्चा कोड यहाँ पे भर देना है। देन आप सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। ओके, तो ये था आपका रजिस्ट्रेशन। और अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो यहाँ पे अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से यहाँ पे लॉगिन भी कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, देन आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने जैसे ही डिटेल्स भरी और ओटीपी सेंड किया तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ओटीपी डालें और वेरीफाई ओटीपी का ऑप्शन आ रहा है। अब आपके जो भी मोबाइल नंबर आपने डाला है उस पर चला जाएगा एक ओटीपी, जो कि आपको ओटीपी यहाँ पे दर्ज कर देना है। यहाँ पे आप ओटीपी डालिए और फिर उसके बाद में यहाँ पे वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देते हैं ये आपका डेटा मैच करेगा और उसके बाद में देख सकते हैं इस तरीके से आपके सामने जो है एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। तो आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म को भरना है, तो किस तरीके से भरना मैं आपको बता दूं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले जो डिटेल्स ऑलरेडी भरी हुई हैं उसके आगे देख सकते हैं रिक्त आंगनबाड़ी केंद्र का नाम, इस पे आप क्लिक करें तो वो आ जाएगा। इस तरीके से आपने किया। देन आप नीचे बढ़ते हैं, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं ये फॉर्म आपके सामने पूरा दिया गया है जो कि आपको देख लेना है। अब यहाँ पे जो बेसिक डिटेल्स हैं वो आपको भर देनी है और भरने के बाद में आप नीचे आ जाइए तो आपको यहाँ पे एड्रेस डालना है, देख सकते हैं स्थायी पता, तो एड्रेस वगैरह अपना डालें। और यहाँ पे इस तरीके से आपको यहाँ पे देखिए जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, ये सारी डिटेल्स आपको भरनी है। उसके बाद में नीचे आप जाते हैं तो यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डाल देना है और उसके बाद में कैप्चा भरें। इसके बाद में आप क्या करेंगे, अगला यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे तो आप अगले पेज पे चले जाएंगे। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अगले पेज पे क्या है। यहाँ पे आपका शैक्षणिक योग्यता यानी कि एजुकेशनल डिटेल्स आपको डालनी होगी कि आप कितना पढ़े लिखे हैं और ये सब कुछ। फिर फोटो अपलोड करना है आपको, अपना पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड कर देना है। देन घोषणा पत्र यहाँ पे ऑलरेडी भरा हुआ मिलेगा आपको, बस टिक करना है और सबमिट कर देना है। तो कुछ इस तरीके से आपको जो है फॉर्म को फिलअप करना है, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। बस आपको क्या करना है, रिक्वायरमेंट में जाइए, यहाँ पे एप्लीकेशन पे क्लिक कीजिए। देन उसके बाद में आप अपना खोजिए कि आपके डिस्ट्रिक्ट में अवेलेबल है या नहीं, या फिर कहीं जहाँ पे भी आप अप्लाई करना चाहते हैं वो आप कीजिए। आप दूसरे डिस्ट्रिक्ट में भी अप्लाई कर सकते हैं, आप उत्तर प्रदेश के निवासी होने चाहिए और आप अप्लाई कर सकते हैं। और अप्लाई करने के बाद में आप फॉर्म को सबमिट कर दीजिए। देन आगे की प्रोसेस जो है आपको इसी वेबसाइट पे मिल जाएगी। साथ ही साथ आप जो कॉन्टैक्ट डिटेल देते हैं उन पे आगे की डिटेल्स जो है शेयर की जाएंगी। अभी सिर्फ फॉर्म ऑनलाइन हो रहा है तो उसके बारे में मैंने आपको बता दिया है कि किस तरीके से आपको करना है। बस चार स्टेप हैं, अपना सेल्फ डिटेल डालिए, फिर अपना एजुकेशनल डिटेल डालिए, फोटो अपलोड कीजिए और घोषणा पत्र पर टिक करके सबमिट कर दीजिए। सो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। कोई भी सवाल या सुझाव है तो मैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सभी के साथ, जिससे कि सभी तक ये जानकारी पहुंच सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।